एपिसोड नंबर 294 की स्टार्टिंग होती है और उस लेडी ने चेन को इतनी टाइट पकड़ा हुआ होता है कि वो कांपने लगता है और चांगम्यान से कहता है, मिस्टर चांगयान, क्या अब मैं यहाँ से जा सकता हूँ? अब चांगमन कहता है, मैंने यहाँ कुछ लोगों को कहते हुए सुना कि उस लेडी को तुम्हें किस करना चाहिए। फिर चेंग हैरानी से कहता है, क्या किस? और फिर वो लेडी भी कहने लगती है, क्या किस? हाँ ठीक है, मैंने कभी भी अपने हस्बैंड के अलावा किसी और को किस नहीं किया, तुम्हारी किस्मत अच्छी है यंग मैन। और अब चलो शुरू करते हैं। और वहीं उसे ऐसा करता देख चेंग कहने लगता है, क्या नहीं, कभी नहीं। और फिर चंगवन गुस्से से कहता है, अगर तुम ऐसा नहीं करते हो तो मैं अपनी आदमियों से कहूंगा कि वो तुम्हारी मदद करे और फिर तुमको उस लेडी को कई बार किस करना पड़ेगा। ये सुन चेन कहता है, नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं ये कर सकता हूँ। और फिर वो मन में कहने लगता है, अरे नहीं, अब मेरे पास कोई रास्ता नहीं है, अगर मैंने इस लेडी को किस नहीं किया तो वो मुझे यहाँ से जाने नहीं देगा। क्या ही किस्मत है। और बस मैं ऐसा दिखावा करता हूँ कि जैसे कि मैं एक कुत्ते को किस कर रहा हूँ। और फिर चेन उस लेडी को बड़ी शिद्दत से किस करने लगता है और चेन को ऐसा करता देख वहाँ खड़े लोग चौंक जाते हैं। और वहीं चांगयान वानबाई का हाथ पकड़ उसे ले जाते हुए कहता है, चलो वानबाई घर चलते हैं। और वहीं वानबाई मन में कह रही होती है, वो ऐसा कैसे कर पा रहा है। और वहीं चेन मन में कह रहा होता है, अब वो यहाँ से जा चुका है तो अब मैं रुक सकता हूँ। और तभी उसे कुछ एहसास होता है और वो तुरंत उस लेडी से दूर होते हुए कहता है, ओह गॉड, तुम अपनी जीभ कैसे बाहर निकाल सकती हो? तब वो लेडी कहती है, मुझे तुम्हारा ये जुनून महसूस हुआ तो मैं तुम्हें निराश कैसे कर सकती हूँ यंग मैन। चेन वहाँ से जाते हुए कहता है, मैंने इस बारे में तुमसे नहीं पूछा। और फिर वो वहाँ से जाते हुए मन में कहने लगता है, अरे नहीं, अब मैं कलंकित हो चुका हूँ और अब मुझे घर जाकर जल्द से जल्द ब्रश करना चाहिए। नहीं नहीं, ब्रश नहीं, मुझे ये दांतों को निकाल कर फेंक देना चाहिए और इसके बजाय मुझे नकली दांत लगवाना चाहिए। और वहीं चेन कार में बैठकर वहाँ से जाने लगता है और वहीं वो लेडी उससे कह रही होती है, अरे रुक जाओ यंग मैन, मुझे तुम अपना नंबर तो दो, मुझे लगता है कि हम इसे सॉल्व कर सकते हैं। वहीं चेन तेजी से कार से वहाँ से निकल जाता है और उसे इतनी तेजी से जाता देख वो लेडी कहने लगती है, वो बड़ी तेजी से यहाँ से चला गया, लगता है कि उसे भी मजा आया। और फिर सीन शिफ्ट होता में चांगम्यान और वानबई कार में दिखाए जाते हैं, जहाँ वानबई चांगम्यान से कह रही होती है, चांगम्यान क्या तुम अभी भी मुझसे नाराज हो? अब चांगम्यान कहता है, तो क्या मुझे इससे खुश होना चाहिए कि एक व्यक्ति ने तुमको फूल दिए और इसी के साथ साथ तुमने उससे बातें भी करी। फिर वानबई कहती है, ये सब मेरे प्लान का हिस्सा है, रुको चांगम्यान, क्या तुमको उससे जलन हो रही है? फिर चांगमन और गुस्से में कहता है, नहीं, मुझे कोई भी जलन नहीं हो रही है और इसके अलावा तुमने तो उससे फूल ले ही लिए थे और अगर मैं यहाँ पर नहीं आता तो हो सकता है कि तुम उसे अपने साथ घर भी ले जाती। और फिर तभी वानबई चांगमन की गालों पर किस कर देती है और वहीं चांगमन हैरानी से मन में कहता है, क्या? और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर 294 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।